मणिकर्णिका के पिछले Episode में हमने BHU के दो अति महत्वपूर्ण प्रसंगों को कवर किया था। उसके साथ ही हमने जाना कि किस प्रकार Communist Party की तरफ से अपने कैडरों को कम्युनिज्म के ऊपर शिक्षित करने के लिए क्लासेस चलनी शुरू हुई। उसी का आगे हम विस्तार पढ़ेंगे आज। चलिए, आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, Shalini बोल रही हूँ। जय भीम, फूल जौहर। अंतिम दिन सभी पार्टी कैडरों ने यह सोचकर बड़ी निराशा हुई थी कि शीघ्र ही सभी लोग एक दूसरे से बिछड़ जाएँगे। वहाँ आपस में जबरदस्त भाईचारा स्थापित हो चुका था। जब मैं लौटकर Banaras आया तो मेरे साथ पार्टी क्लास करने वाले कानपुर के असीम राय, झांसी के राम स्वरूप बादल, मैनपुरी के नरेंद्र कुमार तोमर, मेरठ के वेद प्रकाश वेद, बस्ती की कमलजीत कौर, लखनऊ के राजकिशोर शर्मा आदि बहुत याद आए। इससे पहले CPI में क्लास लगाने की कोई परंपरा नहीं थी। इस संदर्भ में एक रोचक घटना घटी। सन 1971-72 में क्लास शुरू करने से कोई एक साल पहले सी राजेश्वर राव, तत्कालीन जर्मन डेमोक्रेटिक रिपब्लिकन यानी कि जीडीआर की Communist Party के निमंत्रण पर बर्लिन गए थे। संयोग से किसी प्रसंगवश वहाँ के पार्टी सेक्रेटरी एरिक होनेकर ने राव से पूछ लिया कि भारत में पार्टी क्लास की क्या स्थिति है। जवाब में राजेश्वर राय ने बताया कि वहाँ कोई पार्टी क्लास नहीं होती। इस पर अचंभित होकर होनेकर ने कहा, आप लोग पार्टी कैडरों को ट्रेनिंग कैसे देते हैं? इस प्रकरण के बाद CPI ने देश के तमाम राज्यों में पार्टी क्लास का आयोजन शुरू कर दिया। इस संबंध में पार्टी के दिल्ली स्थित सदर मुकाम अजय भवन में स्थायी तौर पर पार्टी क्लास की व्यवस्था की गई, जहाँ देश भर के चुनिंदा कैडरों की शिक्षा शुरू की गई। इससे पहले CPI हर साल सैकड़ों पार्टी कैडरों को कम्युनिस्ट शिक्षा के लिए मॉस्को तथा अन्य समाजवादी देशों में भेजा करती थी। तो अब यहाँ से Communist Party की कार्यशैली की वे चर्चा कर रहे हैं। ध्यान दीजिएगा कि जो पार्टियाँ हैं वे किस तरह काम करती हैं। इसके अलावा देश भर की पार्टी लीडरों के परिवारों से सैकड़ों छात्र मेडिकल तथा इंजीनियरिंग जैसे विषयों को पढ़ने के लिए भेजे जाते थे। इस संदर्भ में पार्टी ने यह तर्क दिया था कि जो लोग पार्टी में काम में पार्टी के काम में अपना जीवन समर्पित कर दिए हैं, उनके बच्चों को सोवियत संघ स्थित अनेक समाजवादी देशों में मुफ्त शिक्षा दी जाती है। किंतु व्यावहारिक रूप से ऐसा देखने को मिलता था कि दोनों तरह की शिक्षाओं में काफी गड़बड़ियाँ शुरू हो गई थी। जो छात्र मेडिकल इंजीनियरिंग के लिए मॉस्को भेजे जाते थे वे कभी भी पार्टी के काम नहीं आते थे। तो कम्युनिस्ट लोग का ये मानना था कि जो भी लोग पार्टी संगठन के लिए काम करते हैं, वे किन लोग होते हैं, इसकी भी सोशल ऑडिटिंग होनी चाहिए कि किन के बच्चों को भेजा जाता था। हर एक से चंदा वसूला जाता है पार्टी को चलाने के लिए, लेकिन जब काम करने की बारी आती है, विदेशों में जाकर पढ़ने की बारी आती है, तो अपने नियर एंड डियर वंस को ये लोग भेजते हैं। और ये बुर्जुआपन हर पार्टी में एक ही जैसा है। इस बाबत यदि मैं बात करना चाहूं कि 131 सांसदों को तो हम बहुत बार बोलते हैं, लेकिन उन लोगों का क्या जो अंबेडकर विचारधारा के नाम पर चंदा वसूल करते हैं बड़े-बड़े मंचों से, बड़े-बड़े संगठन बनाकर, क्या कभी उनकी कार्यशैली पर सवाल खड़े किए आप लोगों ने? करोड़ों के चंदे वसूलने के बाद आखिर वे उन चंदों का करते क्या हैं? आज तक ना कोई विश्वविद्यालय खोला, ना अंबेडकर विचारधारा को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने कोई काम किया। कभी किसी बच्चे को विदेश भेजा पढ़ने के लिए इस तरीके से? तो उनके ऊपर भी नजर रखनी चाहिए हमारे समाज को। आखिर चंदा निकलता है हमारी जेब से, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए इन सब बारों में, बातों में भी। यहाँ तक कि बड़े-बड़े पब्लिकेशन हाउसेस भी खोले गए हैं, लेकिन कभी रॉयल्टी किसी ने दी अपने ही समाज के लोगों को? समाज के नाम पर आप उनकी किताबें जरूर छाप देते हैं, वो भी एहसान जताते हुए कि समाज के नाम पर थे तो हमने तुम्हारा काम कर दिया, लेकिन रॉयल्टी देने के नाम पर बात नदारत। तो इस तरह की ईमानदारी हमारे समाज में अपने बच्चों को बढ़ाने के लिए नहीं है, सिर्फ यही कहने का मतलब है। और ये सभी लोग अपने समाज को लेकर कितने ईमानदार हैं अपने लोगों को लेकर, इसलिए ये हमेशा हजारों सालों से तरक्की करते आ रहे हैं। उनमें से अधिसंख्य डिग्री लेकर यूरोप तथा अमेरिका चले जाते थे। यहाँ तक कि पार्टी क्लास के लिए जिन्हें मॉस्को भेजा जाता था, उनमें से भी अधिसंख्यक पार्टी में कभी काम नहीं करते थे, उन्हें जरूरत भी नहीं थी। उनके बुजुर्ग काम कर रहे हैं और वो उस चीज का फायदा उठा रहे हैं। अपने गरीबों के बच्चों को बोलते हैं, दलितों के बच्चों को बोलते हैं कि ज्यादा पढ़ने लिखने से दिमाग खराब हो जाएगा, मुर्दैया में इसका पूरा ब्यौरा उन्होंने दिया है। लेकिन अपने बच्चों को पढ़ने के लिए, उच्च तालीम देने के लिए आप ही के दिए गए पैसों पर उन्हें भेजा जाता है। सन 1970 के दशक में CPI ने मास मेंबरशिप की नीति अपनाई थी। इसका मतलब यह था कि जो पार्टी का सदस्य बन बनना चाहता है उसे पार्टी में शामिल कर लिया जाए। इसके परिणाम स्वरूप हजारों की संख्या में अवसरवादी तत्व तथा जमींदार किस्म के लोग पार्टी में शामिल हो गए। ऐसे तत्वों का मूल उद्देश्य था अपने बच्चों को शिक्षा के लिए मॉस्को भेजना। ऐसे लोग अपने उद्देश्य में शत प्रतिशत सफल होने लगे थे। इतना ही नहीं, पार्टी क्लास में भेजे जाने के मामले में भी खूब धांधली होने लगी। इन मामलों में नाते रिश्तेदारी तथा भाई भतीजावाद खूब हावी हो गया था। सब लोग सिर्फ़ अपने नियर एंड डियर वंस को करते हैं और ये सिर्फ़ आज, सिर्फ़ उस जमाने की बात नहीं है 1970 के। आज भी यूनिवर्सिटीज में भी एस सी एस टी और ओबीसी के पद जो है वो खाली है, आरक्षित पद। उन पर अपने नियर एंड डियर वंस को ये लोग पढ़ाते, पढ़ाने के लिए दे देते हैं। परिणाम स्वरूप पार्टी में समर्पित तथा ईमानदारी से काम करने वाले कैडरों की अत्यंत कमी होने लगी थी। देश भर में Cadre चयन प्रणाली भयंकर गुटबाजी का शिकार हो गई थी। ये वही समय था जब खुलेआम पार्टी में दो गुटों की चर्चा होने लगी थी। ये गुट राजेश्वर राव तथा डांगे खेमे में बटे हुए थे। उन दिनों एस ए डांगे CPI के चेयरमैन तथा राजेश्वर राव जनरल सेक्रेटरी थे। उक्त गुटबंदी इतनी हावी हो गई थी कि तमाम राज्यों में एक दूसरे को किनारे लगा देने की होड़ सी मच गई थी। एक रोचक तथ्य यह था कि डांगे द्वारा निर्धारित नेशनल बुर्जुआजी से सहयोग की नीति पर पूरी पार्टी चल रही थी, जिसका मतलब था कांग्रेस पार्टी से सहयोग, किंतु पार्टी में एक सुप्त धारा चल रही थी। इसके अनुसार ऐसा माना जाता था कि राजेश्वर राव डांगे की विचारधारा के विरोधी थे। इस गुटबंदी का परिणाम यह हुआ कि जिले जिले में पार्टी में दो गुट हो गए थे। राजेश्वर राव के गुट की यह कोशिश थी कि तमाम पार्टी यूनिटों पर उनके समर्थक कब्जा कर ले। पार्टी में भी कई गुट चलते हैं। जैसे कि पहले भी इन्होंने ज़िक्र किया कि जब बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया चौदह बड़े बैंकों का इंदिरा जी ने, तब जो सिंडिकेट था जिसको कि दक्षिणपंथी बोला गया, वे कांग्रेस ही दो गुटों में बट गई थी। तो कांग्रेस में काम करने वाले लोग और दक्षिणपंथी विचारधारा वाले लोग भी भरपूर मात्रा में थे। उम्मीद है आपको ये प्रकरण अभी भूला नहीं होगा। उत्तर प्रदेश में इस गुट गुटबंदी का काफ़ी प्रभाव पड़ा। राज्य के जनरल सेक्रेटरी काली शंकर शुक्ला राजेश्वर राव गुट के समर्थक थे तथा अन्य सचिव रामेश सिन्हा डांगे के समर्थक थे। Banaras में मेरे साथ दीपक मलिक डांगे की नीतियों का समर्थन करते थे। नरेंद्र प्रसाद सिन्हा, जो BHU छात्र संघ के भूतपूर्व अध्यक्ष रह चुके थे, वे Banaras की Communist Party में राजेश्वर राव के समर्थक तथा काली शंकर शुक्ला के बहुत चहेते थे। इसीलिए यूपी की पार्टी की बहुत आ, आ, पार्टी में उनकी बहुत चलती थी। Banaras की ही पार्टी में सबसे बड़े नेता रुस्तम सैटिन यूपी CPI के शिक्षा विभाग के इंचार्ज थे। उनकी ही संस्तुति पर प्रदेश से पार्टी Cadre मॉस्को भेजे जाते थे। उन्होंने इस अधिकार का भरपूर फ़ायदा उठाया। फलतः उनके परिवार से लेकर अनेक रिश्तेदार मॉस्को हो आए। इनमें से किसी ने भी पार्टी के लिए काम नहीं किया। इमिलिया क्लास के बाद मुझे भी मॉस्को क्लास में भेजे जाने पर जे यूपी पार्टी में एक बार विचार हुआ था। लेकिन आखिर उस विचार का क्या हुआ, इसका आगे वे ब्यौरा दे रहे हैं। सामान्यतः हर साल सितंबर अक्टूबर में ऐसे चयनित Cadre मॉस्को जाते थे। ऐन मौके पर नरेंद्र सिन्हा ने मुझे बताया कि आप मॉस्को जा सकते थे, किंतु बाद में ये विचार किया गया कि आप जैसे Cadre का तेज़ी से बदलती हुई राजनीतिक हालत में देश के बाहर रहना पार्टी के लिए नुकसानदेह हो सकता है। इस समय मुझे मॉस्को न जाने का जरा भी दुख नहीं हुआ। उल्टे मैं सोचकर अत्यंत खुश हुआ कि पार्टी मेरे बारे में बहुत ऊँचा ख्याल रखती है और सोचती है कि मेरे देश से बाहर जाने से उसका नुकसान हो सकता है। उस समय में पार्टी के अंदर कैसा दांव पे चल रहा था से बिल्कुल अनभिज्ञ था। और स्वतंत्रता आंदोलन में हमारे बहुत से Dalit समाज के लोग भी अनभिज्ञ थे और डॉक्टर अंबेडकर का ही विरोध कर लिया करते थे। शीघ्र ही मैंने देखा कि कैसे कैसे लोग मॉस्को रिटर्नर बन गए और वे पार्टी से दूर दूर का भी रिश्ता नहीं रख सके। सन 1973 में ही 26 जनवरी को सोवियत संघ की Communist Party के general secretary Leonid Ilyich Brezhnev Bharat की यात्रा पर आने वाले थे। उनकी यात्रा को ऐतिहासिक बनाने के लिए सोवियत संघ से विभिन्न कलाकारों के दस्ते तथा अनेक सोवियत विद्वान महीनों पहले भारत आने लगे थे। इन सब का कार्यक्रम कलकत्ता, चेन्नई, मुंबई समेत देश के अनेक प्रमुख शहरों में आयोजित किया गया था। इस तरह के प्रतिनिधि मंडल BHU में अवश्य आते थे। इन कार्यक्रमों का आयोजन CPI से संबद्ध संगठनों इंडो सोवियत कल्चरल सोसाइटी यानी कि इस्कस करती थी। BHU में इस्कस बहुत सक्रिय था, क्योंकि उसके अध्यक्ष कुलपति डॉक्टर कालू लाल श्रीमाली तथा महामंत्री थे समाज शास्त्र विभाग के अध्यक्ष प्रोफेसर एस के श्रीवास्तव। और वैसे भी पहले भी अपनी Aatmkatha के पहले के प्रसंगों में भी वे ज़िक्र कर चुके हैं Tulsi Ram जी के BHU में दक्षिणपंथी और कायस्थ जो है परस्पर विरोधी गुटों के रूप में जाने जाते थे। इस्कस के ऑफ़िस के लिए BHU से सटे नरिया मोहल्ले में दो कमरों वाला एक ऑफ़िस किराए पर ले लिया गया था। इस्कस का काम सुचारू रूप से चलाने के लिए मुझे ऑफ़िस में रहने के लिए कहा गया था। मेरे साथ नरेंद्र प्रसाद सिन्हा भी वहीं रहने लगे थे, किंतु वे पार्टी की राज्य परिषद के सदस्य थे, इसलिए वे ज़्यादातर Banaras से बाहर ही रहते थे। तो हमारे लोगों को ज़्यादातर चौकीदारी का काम सौंपा जाता है, बहला फुसला कर।
तो आगे जाकर ज़रूर इस चीज़ का आभास हुआ होगा Tulsi Ram जी को, इसीलिए उन्होंने मुर्दैया के शुरुआती प्रसंगों में ही ये बात कही कि वे ताउम्र अंधभक्त बने रहे कम्युनिस्ट पार्टियों के, कम्युनिज्म के। तो उसी की व्याख्या मैंने वहाँ पर तीन चार तरीके से की थी कि किस किस तरीके से इसकी व्याख्या की जा सकती है उनकी कही इस बात की, अंधभक्त को लेके। BHU के दर्जनों नामी गिरामी प्रोफेसर शीघ्र ही इसकस से जुड़ गए थे। इनमें से अनेक प्रोफेसरों का मूल उद्देश्य भारत सोवियत मैत्री को मज़बूत करना नहीं, बल्कि वे BHU में अपने प्रमोशन के लिए आते थे। कुछ का उद्देश्य मॉस्को की यात्रा पर हो आना था, क्योंकि श्रीमाली जी इस्कस की तरफ़ से पाँच छह बार मॉस्को हो आए थे। ब्रेजनेव की होने वाली यात्रा के पहले अनेक सांस्कृतिक तथा अकादमिक कार्यक्रम BHU में आयोजित किए जाते थे। अब यहाँ पर यह बात भी बड़ी महत्वपूर्ण है कि इतना पैसा आता कहाँ से है इन संगठनों के पास? ज़ाहिर है, बहुत से लोग स्पॉन्सर भी करते होंगे, पैसा भी लगाते होंगे इन संगठनों पर, और साथ साथ जो चंदा वसूली की जाती है आम जन से, आम जन के पैसों पर नेता हमेशा भाई भतीजावाद के ज़रिए मौज मस्ती करते रहे हैं। इन सब चीज़ों के बारे में पुनः सोच विचार करने की ज़रूरत है। ऐसी बहुत सी चीज़ें इस Aatmkatha में लिखी हैं और बहुत से विषय अब तक मैं डिस्कस कर चुकी हूँ जो शोध का विषय बन सकते हैं। जिनकी रुचि है शोधार्थियों जो है शोधार्थी, वे हमेशा नए नए विषयों का चुनाव करने में लालायित दिखाई देते हैं। तो ऐसे बहुत से विषयों को मैं इस पर डिस्कस कर चुकी हूँ Aatmkatha के ज़रिए, जिसके ऊपर शोध किया जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्रेजनेव की होने वाली यात्रा के पहले अनेक सांस्कृतिक तथा अकादमिक कार्यक्रम BHU में आयोजित किए गए। इनमें, इसमें हम सभी भारत सोवियत मैत्री के बढ़ते हुए महत्व पर प्रकाश डालते थे। इस कड़ी में सितंबर 1973 में एक रोचक घटना हुई। सोवियत संघ के विभिन्न प्रांतों से बहत्तर बड़े कलाकारों का एक सांस्कृतिक मंडल Banaras आने वाला था। अब जो आगे प्रसंग है, वह काफ़ी हँसी मज़ाक वाला प्रसंग है। BHU इस्कस ने से पूरी बस भरकर प्रोफेसरों का एक जत्था Banaras के बाबतपुर हवाई अड्डे पर रूसियों के स्वागत के लिए गया हुआ था। Doctor Kalulal Shrimali BHU flying club के एक हेलीकॉप्टर में बैठकर हवाई अड्डे पर स्वागत करने आए थे। जिस समय श्रीमाली हवाई अड्डे पर उतरे, ठीक उसी समय दिल्ली से एक हवाई जहाज़ भी आ गया। हम सभी माला लेकर हवाई जहाज़ के पास चले गए। उनमें से उतरने वाले हर व्यक्ति का हम लोगों ने फूल मालाओं से स्वागत किया। हम लोगों ने जिन्हें माला पहनाई थी, वे लोग खुशी के मारे हवाई पट्टी पर ही उछल कूद कर नाचने लगे। हम लोग भी बहुत खुश हुए कि रूसी अतिथि हमारे स्वागत से प्रसन्न होकर नाच रहे थे। किंतु इस रहस्य का किंतु इस रहस्य का कुछ क्षणों में ही भंडाफोड़ हो गया। वास्तविकता यह थी कि वह पूरा जहाज़ इटली से आए हुए सैलानियों से भरा हुआ था, इसलिए वे हमारे अप्रत्याशित स्वागत से अचंभित होकर नाचने लगे थे। थोड़ी देर बाद जब एक अन्य जहाज़ में असली रूसी कलाकारों का जत्था वहाँ पहुँचा तो उनके स्वागत के लिए फूल भी नहीं बचा था। इसलिए हम सभी को उनसे हाथ मिलाकर संतुष्ट होना पड़ा था। उस दिन आठ बजे रात को BHU के म्यूज़िक कॉलेज के तबलानुमा प्रांगण में रूसी कलाकारों का कार्यक्रम शुरू हुआ, जो करीब एक बजे रात तक चलता रहा। वहाँ हज़ारों संख्या, हज़ारों छात्र तथा प्राध्यापक मौजूद थे। सोवियत उज्बेकिस्तान से आई हुई एक अति सुंदर युवती का नृत्य, नागिन नृत्य सबको मंत्रमुग्ध कर गया था। इसी तरह लिथुआनिया से एक जूता कारखाने से आए मजदूर कलाकारों की नृत्य कला ने सबको मोह लिया था। कारखाने में जूता बनाने का काम कैसे होता है, ये सब कुछ नृत्य कला के माध्यम से उन मजदूरों ने मंच पर उतार दिया था। मॉस्को से आए एक यूरोपीय शास्त्रीय गायक ने अपनी अत्यंत बुलंद आवाज़ में इटली के लुसियानो पावराती की तरह गायन प्रस्तुत किया था। भाषा की अनभिज्ञता के बावजूद लोग झूम उठे थे। उस रात सोवियत संघ की पूरी सांस्कृतिक धरोहर BHU में उतर आई थी। BHU के तरफ़ से प्रोफेसर चंद्रशेखर दंपत्ति का भरतनाट्यम तथा एम राजन का वायलिन वादन रूसी कलाकारों को बहुत पसंद आया था। रूसी कलाकारों में कुछ विश्व प्रसिद्ध खिलाड़ी भी शामिल थे, जिनमें तत्कालीन विश्व विजेता फुटबॉल टीम के बहुचर्चित गोलकीपर लेव यासिन तथा बैडमिंटन विजेता मेत्रीवेली प्रमुख थे। लेवियासिन एक भीमकाय व्यक्ति थे। दूसरे दिन श्रीमाली जी ने दो बसों का इंतज़ाम करके सभी रूसी कलाकारों को बौद्ध स्थली सारनाथ दिखाने के लिए कहा। दीपक मलिक, नरेंद्र प्रसाद सिन्हा तथा मैं स्वयं रूसियों के साथ सारनाथ गया। इन सारे कलाकारों ने सबसे ज़्यादा समय उस बौद्ध मठ में बिताया जिसकी दीवारों पर बुद्ध के जन्म से लेकर ज्ञान प्राप्ति तथा निर्वाण के दृश्य चित्रित किए गए थे। उसी शाम को इन कलाकारों का जत्था दिल्ली रवाना हो गया। वहाँ से उन्हें कलकत्ता जाना था। BHU के छात्रों के बीच इन कलाकारों की चर्चा कई दिनों तक चलती रही। इन कलाकारों की याद आने पर मुझे एक दृश्य हमेशा याद आता है। जब हम सभी सारनाथ जाने के लिए बस में बैठने जा रहे थे, उस समय उज़्बेक नागिन नृत्यांगना जो हमेशा काले कपड़ों में ही रहती थी, मतलब पूरा गेटअप नागिन डांस के हिसाब से वो हमेशा रखती थी, एक अलग पहचान के चलते, को भीम काय लेव यासिन एक हाथ से कमर पकड़कर बस में फेंक देता था। यही दृश्य वह बस से उतरते हुए भी प्रस्तुत कर देता था। दुबली पतली व सुंदर नृत्यांगना स्वयं लेव यासिन के उस कृत्य का खूब मज़ा लेती थी। उन कलाकारों के चले जाने के बाद हम सभी वैसे भी वैसे ही उदास हो गए जैसे किसी बारात की विदाई के बाद घर वाले।
इस क्रम में एक महीने बाद सोवियत संघ से दो बड़े भारतविद ग्रिगोरी कोटोवस्की तथा एरिक कमारोव BHU आए। इस्कस की तरफ़ से इन दोनों का भाषण आर्ट्स कॉलेज ऑडिटोरियम में आयोजित किया गया। इस तरह BHU के सामाजिक जीवन में इस्कस एक महत्वपूर्ण संगठन बन गया। कम्युनिस्ट छात्र नेता नरेंद्र प्रसाद सिन्हा उपकुलपति डॉक्टर श्रीमाली के बहुत चहेता बन गए थे। सिन्हा ये दावा करते थे कि डॉक्टर श्रीमाली का दूसरा कार्यकाल उन्होंने ही दिलवाया था। इस संबंध में उनका यह तर्क था कि उन्होंने कम्युनिस्ट नेता भूपेश गुप्त के माध्यम से तत्कालीन शिक्षा मंत्री प्रोफेसर नूरुल हसन पर दबाव डालकर श्रीमाली के लिए दूसरा कार्यकाल हासिल किया था। इससे पहले चर्चा हो चुकी है कि इमरजेंसी के दौरान जब BHU में जो आरएसएस को मिले हुए दो कमरों का मकान था, उसको ध्वस्त करवा के उसकी जगह पूरा मलबा हटवा दिया गया था और गुलाब के फूलों को लगा दिया गया था। उसके बाद जब कार्यकाल दोबारा शुरू हुआ, तब तक इन्होंने रिटायरमेंट ले ली थी। तो अब यहाँ से दूसरा कार्यकाल रिटायरमेंट के बाद का। श्रीमाली जी का धर्म अध्यात्म की तरफ़ झुकाव बहुत ज़्यादा होता था। इस संदर्भ में नरेंद्र प्रसाद सिन्हा भी कम नहीं थे। वे बैलों द्वारा मूड़ी हिलाकर की जाने वाली भविष्यवाणी में खूब विश्वास करते थे। स्मरण रहे कि उन दिनों Banaras में कुछ जटाधारी साधु बैलों की रंग बिरंगी कौड़ियाँ तथा घंटियों से सजाकर इधर उधर घूमा करते थे। इन बैलों को वो शिव जी की सवारी नंदी कहते थे। जब ऐसे बैलों का मालिक साधु उनसे पूछता कि अमुक व्यक्ति का काम हो जाएगा तो ये प्रशिक्षित बैल अपनी मूड़ी हिला देते थे। ऐसे ऐसे करके हमने कई फ़िल्मों में इस तरह के सीन देखे हैं। बैलों द्वारा मूड़ी हिलाने को अच्छी भविष्यवाणी समझकर लोग साधु बाबा को खूब पैसा देते थे। नरेंद्र सेना यह भी बताते थे कि वे एक बार डॉक्टर श्रीमाली को देव हरवा बाबा के पास देवरिया ले गए थे और आशीर्वाद स्वरूप देवर देवर हरवा बाबा ने श्रीमाली के सर पर अपना पैर रख दिया था। संभवतः श्रीमाली तथा नरेंद्र सेना के बीच का आध्यात्म दोनों को एक दूसरे के बहुत करीब ले आया था। क्योंकि मैं इसकस के ऑफ़िस में रहने लगा था, जहाँ मीटिंग आयोजित होने पर श्रीमाली जी भी आया करते थे, इसलिए कुछ हद तक मैं भी उनके नज़दीक हो गया था। चाहे जो भी हो, श्रीमाली जी की कम्युनिस्टों से नजदीकी अन्य छात्र संगठनों को कभी पसंद नहीं आई। अन्य छात्र संगठन कौन थे ये भी आप समझ ही रहे होंगे, क्योंकि पहले के प्रसंगों में ये बात बताई गई है कि किस तरह आरएसएस से संबंधित छात्र संगठनों ने उनकी पिटाई करी, उनके, उनको फर्श पर लिटाकर उनके ऊपर अपने पैर धर दिए, पैरों से दबा दिया उन्हें।
और उनका पूरा विश्वास, सॉरी, परिणाम स्वरूप हम सभी उनकी आलोचना का शिकार होते रहे। किंतु सबसे ज़्यादा हैरत मुझे इस बात की होती थी कि BHU के अनेक प्राध्यापक मेरे पास अपने प्रमोशन के लिए आते और उनका पूरा विश्वास होता कि यदि मैं श्रीमाली जी से सिफारिश कर दूँगा तो उनका काम हो जाएगा। नरेंद्र सिन्हा के इर्द गिर्द घूमने वाले ऐसे प्राध्यापकों की संख्या बहुत अधिक होती थी। इस कस से ही जुड़े रहने के कारण साइंस कॉलेज के प्रोफेसर बृजमोहन शुक्ला मॉस्को के भारतीय दूतावास के कल्चरल सेक्रेटरी नियुक्त हो गए थे। शुक्ला जी की एक खास विशेषता यह थी कि वे रूसी भाषा बहुत अच्छी तरह जानते थे। मॉस्को से पाँच साल बाद लौटने पर वे गोरखपुर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर भी हुए थे। इस प्रकरण के बाद इसकस से जुड़े रहने के लिए अनेक ऐसे प्राध्यापकों का तांता लग गया जिनका समाजवाद या समाजवादी विचारधारा से दूर दूर का रिश्ता नहीं था। जहाँ तक 26 नवंबर 1973 की ब्रेजनेव यात्रा का प्रसंग है, उनके आने के कुछ दिन बाद डॉक्टर श्रीमाली ने अपने निवास पर इस्कस की एक मीटिंग रखी। इस मीटिंग में इस्कस की राष्ट्रीय जनरल सेक्रेटरी लिट्टो घोष भी दिल्ली से आई थीं। BHU के अनेक प्रोफेसरों ने भारत सोवियत संबंधों पर महत्व के महत्व पर भाषण दिया। उन दिनों भारत में खाद्यान्नों की बहुत कमी थी, क्योंकि देश के कई क्षेत्र, अब की बार पन्ना ध्यान से पलटूँगी, कई क्षेत्रों में सूखा के चलते फ़सलें नष्ट हो गई थी। अतः सोवियत संघ ने इस कमी को पूरा करने के लिए लाखों टन गेहूँ भारत को सहायता के रूप में देने का प्रस्ताव दिया था। इस संदर्भ में इस्कस की तरफ़ से मुझे एक प्रस्ताव तैयार करने के लिए कहा गया। सोवियत सहायता का वर्णन करते हुए प्रस्ताव के अंत में मैंने लिख दिया कि हम सोवियत संघ के एहसानमंद हैं। उस मीटिंग में उपस्थित पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर द्वारकानाथ वोहरा ने एहसानमंद शब्द पर बहुत आपत्ति उठाई। अंतोदगत्वा यह तय किया गया कि एहसानमंद के बदले आभार प्रकट करते हैं का इस्तेमाल किया जाए, और मुझे भी यही लगता है कि आभार प्रकट करते हैं शब्द ज़्यादा उपयुक्त है। मैंने इस सुधार के साथ प्रस्ताव को फिर से पढ़ा, जिसे तुरंत पारित कर दिया गया। बाद में ब्रेजनेव भारत आए और उनकी यात्रा को काफ़ी महत्व दिया गया। उनके जाने के बाद राष्ट्रीय महामंत्री लिट्टो घोष ने यह निर्णय लिया कि हर साल ब्रेजनेव की भारत यात्रा की वर्षगांठ इस्कस द्वारा मनाई जाएगी। BHU में भी शुरुआती वर्षों में कई बार ब्रेजनेव की यात्रा पर इस्कस द्वारा सेमिनार आयोजित किए गए थे और इसके साथ ही छठे उपखंड का पहला भाग भी समाप्त होता है और अगले Episode में हम छठे उपखंड के दूसरे भाग की तरफ़ बढ़ेंगे। तब तक गुड नाइट, शुभ रात्रि, शब खैर। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।